हेलो स्टूडेंट्स, केजी क्लास के बच्चों, आज आपका मैथ्स का टर्न है ना। तो देखिए मैथ में आपने last time before and after number start किया था, है ना, जिसमें आपने पढ़ा टू कम्स बिफोर थ्री। एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं। टू किसके पहले आता है? थ्री के पहले। Five comes before six, five किसके पहले आता है? सिक्स के पहले आता है। तो इस तरह से नाइन टेन के पहले, फोर थ्री के पहले, सॉरी फोर के बाद फाइव आ जाता है, उस तरह से थ्री के बाद फोर आता है। तो लिखा है four comes after three. Four किसके बाद आता है? थ्री के बाद। सेवन किसके बाद आता है? सिक्स के बाद। नाइन किसके बाद आता है? एट के बाद। तो ये है आपका बिफोर, ये है आपका आफ्टर, यानी ये पहले ये बाद में। तो यहाँ पे मैंने आपको एक्सरसाइज ये वाली दी थी। टू के पहले क्या आता है? फाइव के पहले, थ्री के पहले, फोर के पहले, सेवन के पहले, टेन के पहले। फिर है आफ्टर में टू के बाद, एट के बाद, नाइन के बाद, सिक्स के बाद, फाइव के बाद, थ्री के बाद। फिर ये है आपका, देखिए एक्सरसाइज है, ये आपको करना है अपनी कॉपी पे और बुक में भी। देखिए what comes before, मैंने कहा था ना मैं आपको होमवर्क में एक्सरसाइज दूंगी, तो ये है आपकी एक्सरसाइज what comes before और what comes after. देखिए ढेर सारे नंबर्स हैं, इसको आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको राइट करना है। टू के पहले का नंबर खाली है तो यहाँ पे क्या होगा? वन। फाइव के पहले क्या आता है? वन टू काउंट करिए, one two three four, four के बाद फाइव, तो यानी फाइव के पहले क्या आया? फोर आया ना, तो फोर के फाइव के पहले फोर, एट के पहले सेवन, फोर के पहले थ्री, थ्री के पहले टू, सेवन के पहले सिक्स, नाइन के पहले एट, सिक्स के पहले फाइव, टेन के पहले नाइन। तो यहाँ आपको बिफोर नंबर यानी पहले के नंबर लिखने हैं। अब यहाँ देखिए आफ्टर है, एट के बाद नाइन, सिक्स के बाद सेवन, फोर के बाद फाइव, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर। इस तरह से आपको वन टू हंड्रेड जब तक नहीं लर्न होगा तब तक आप इसको नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इतना आपको एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है और मेरे पास इसकी पिक्चर सेंड करनी है और कॉपी पे भी राइट करना है। और भी होमवर्क आप राइट कर सकते हैं लिख के वन से हंड्रेड तक के बीच के नंबर्स। उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट टाइम में बिटवीन स्टार्ट करूंगी। बिटवीन का मतलब होता है बीच में। तो अभी आप इतना करिए और ये जिन बच्चों ने ये एक्सरसाइज नहीं भेजी है वो इसे कंप्लीट करके भेजें। अब रिवीजन में आप इसको बिफोर यानी पहले के नंबर, आफ्टर यानी बाद के नंबर, इसको इतना कंप्लीट करके बुक और कॉपी पे मेरे पास सेंड करेंगे। Okay students, so bye bye, take care.